और इस वक्त हम आपको सीधे लिए चलते हैं राजे सभाज आजामो कश्मीर की सिथी पर चर्चा के बीच ग्रिह मंत्री राजनाथ सिंग इस वक्त अपना वक्ता भी दे रहे हैं सुयाओ दिया था प्रात्रकाल लोटने के बाद भी पहली मिटिंग यदि उन्होंने किसी की कोई की तो कस्मीर के हालाग को लेकर जो एक रिवीव मिटिंग होती है वहार रिवीव मिटिंग प्रधानमंद्रिगी ने करने का काम किया मैं समझता हूं कि जो कुछ भी कास्मीर में हुआ है यदि हम उसे दुरभाग्यपूर्ण नव मानते अत्वा जो कुछ भी हुआ है उसके कारण हमारे जिगर में प्लडा यदि नहों होती तो साइद इतनी जल्दबाजी में यात्रा करके कोई लोटे जेटलेक से मेंटे के बाद तो वा कास्मीर के मुद्दे पर मिटिंग करे साइद ऐसा नव होता है जो हमारे गुलाम लवी आजाद साहब ने और जितने भी सम्मानी सरस्यों ने कास्मीर के हालात पर जो लोग मारे गए है सिविलियंस उनको लेकर जो उन्होंने पीड़ा व्यक्त की है मैं उसके साथ अपने को भी संबद करना चाहता हूँ हमारी भी उतनी ही पीड़ा है और मैं कहना चाहता हूँ कि साइद किसी भी देश भग्त को जो कुछ भी कास्मीर के हुआ है उसके कारण निश्चित दूप से सभी को यह पीड़ा वही होगी कहा गया कि excessive force का प्रियोग किया गया अब यह एक समिख्षा का वी से हो सकता है लेकिन मैं सदन को निश्चित रूप से यह जानकारी देना चाहता हूँ क्योंकि मैं वहां मौदूद नहीं था वहां स्वेम एक राज्य सरकार है एलक्टिक गवर्मेंट है जम्मु कास्मीर में वहां से जो कुछ भी हमको रिपोर्ट प्राप्त हुई है मैं उसकी जानकारी सदन के समक से रखना चाहूँगा उस सभापती मोदे मैंने स्वेम कि बीएसेफ के डीजी को बुला कर अपने चैंबर में बुला कर मैंने कहा कि मैक्समम रेस्ट्रेंट एक्सरसाइज की जानी चाहिए जितना अधिक से अधिक आप फोर्स का प्रयोग करने से बच सकते हैं वह आपको बचने की कोशिस करनी चाहिए और फिर दो दिन के बाद एक दिन के बाद फिर मैंने टेलिफोन करके उन से जानकारी प्रती दिन इसके वारे में पूछटा था और हमारे प्रदान मंत्री जी ने भी कहा जितना अधिक से अधिक resistant एकसरसाईज की या सकती हो वह resistant एकसरसाई जोहाँ पर की यानिशेती है एक बार नहीं चार बार दस बार और यही बार हमारी चमुकासमी की म्भवा मुती जी निañभी कहा कि मैं भी यही बरावर فोर्श को NDREF दे रहे हूं कि जितना अधिक से अधिक रिस्टेंट वो बरस सकते हैं वो रिस्टेंट बरते हैं और यदि मजबूरी में यदि वेपन का प्रियोग करना है तो नाम लेधल वेपन का ही प्रियोग किया जायाना चाहिए बोली का प्रियोग नहीं किया जाना चाहिए यह बराबर यहां से हम लोगों ने जो इंस्रक्शन्स देने चाहिए वह इंस्रक्शन्स दिये हैं उपस्वापती मोदे मैं यह जानकारी देना चाहता हूं कि लगभग फाइवंड़ सिक्स्टी यह इंसिदेंट्स हुए और इसमें लगभग वाइलेंस के फाइवंड़ सिक्टी सिक्स घटनाए सिक्रोटी फोर्सेस कितनी घटनाए हुई पहले मैं सिविलियंस की बात करना चाहूंगा क्योंकि सिविलियंस वन थाउजन्ड नाइन हंड़ फाटी एट घटनाए हुए जिन्हें हॉस्पीटल में ट्रीटमेंट दिया गया है इनमें से वन थाउजन्ड सेवन हंड़ इसे पूछा है कि यदि किसी और डाक्टर्स की यदि टीम की जरुवत है किसी एस्पेसलिस्ट डाक्टर की जरुवत है तो मैं दिल्ली से भेजने को तयार हूँ भलही हमको बाई एयर यहां से क्यों भेजने को तयार है हमारे प्रधानमंत्री जीने में का है वहां से पहले यह कहा गया था कि कुछ लोगों के आँखों में चोट लगी है उनके इलाज के लिए डाक्टर आ जाएं तो अच्छा रहेगा जो ही जानकारी प्राप्त हुई दो पहर को साम को साथ बज़े हमारे डाक्टर्स की टीम बने रैटिना जो सरजंस होते हैं उनकी टीम का स्रीनगर में वहां पर लैंड कर दें वहां पर उतर दें और जो कुछ भी सहयोग दे सकती थी वह टीम वहां पर जाकर उस टीम ने सहयोग दिया है शिविलियंज के जहां तक धायल होने का है सवाल है मैंने बतलाए कि 1,948 जिसमें की 1,744 को डिश्चारज कर दिया गया है केवल 2,204 है सेक्योटी फोर्सेज जो घायल हुई है 1,671 यह जो इंज़र्ड हुई सेक्योटी फोर्सेज उनका नंबर में बतला रहा हूं और एक जवान भी सहीद हुआ है और 33 सिविलियन्स की मौत हुई है चाहे वो सिविलियन्स हों अथवा सेक्योर्टी फोर्सेज हों मौत मौत होती है और उपाध्यक्स बहुत है हम लोगों को भी बहुत पीड़ा इंगुस्तान में मैं समझता हूँ कि संबेदन सिल्टा को दरकिनार करके कोई राइदी नहीं कर सकता है और भारत जैसे बड़ी देश को बचा नहीं सकता है और मैं यह मानता हूँ जैसा लोगों ने कहा न आपने कहा कि प्रास्मीर की समस्या के समाधान की मैं ते कहना हूँ political process ब्रारंब की आजा इसमें कोई आपती नहीं है सबसे बड़ी बात जो कास्मीर की समस्या के समाधान में ध्यान रखने की है संबेद न सील का sensitivity वहां की वहां के लोगों की जज़बाद वहां के लोगों की भावनाएं और साथियत साथियत कास्मीरियक जो कास्मीर की identity है उसका भी हमको ध्यान लखना होगा साथ इसी हकीकत को समझते हुए हमारे आदर्णी अटल वहारिवाज पहीजी भूद पर प्रधान मंतरी ने यह कहा था जिसे आज के प्रधान मंतरी स्री नरंद्र मोदीजी ने भी उसे दोहराया है कहा था उन कास्मीरियक जम्हूरियक और इंसामियक कास्मीर के समस्थ से आके यह तीन सूत्र है समाधान के यहाँ आदर्णी अटल वहारिवाज पहीजी ने कहा और आज की हमारे प्रधान मंतरी मोदीजी ने भी उसी को दोहराया है और आज भी हम उसी पर कायम हैं लेकिन उस सभापती में होते हैं कस्मीरियक की जम्हूरियक में अस्थान यदि हो सकता है तो केवल इंसानियत का अस्थान हो सकता है हैवानियत का कोई अफ़ान ने किसे क्योटी फोर्सिस के मारे जाने के बार यदि कोई यस्ट मनाता है क्या हुथ रभापती मुहदे इसे इंसानियत कहेंगे यह हैवानियत मैं समझता हूँ कस्मीरियत में और इंसानियत में किर रखने वाला कोई यक्ति इसे स्वीकार नहीं करेगा और मैं अपने गुलाम नभी आजा भाई कि इस बात से मैं पूरी तरह से समथ हूँ मिलिटेंट्स के साथ सक्ति होनी शाहिए और मैं यकीन दे लाना शाहता हूँ कि मिलिटेंट्स के साथ सक्ति होगी हो रही है और होगी लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी कहा है जनता के साथ थिंपैथी होनी चाहिए मैं आपकी पूरी बात से थिंपैथी सब्द का आपने प्रियोग नहीं किया था आपका कोई सब्द कोई दूसरा था लेकिन मैंने उसे बनाया कि मिलिटन्ट के साथ सक्ती और आम जनता के साथ सिंपैथी हम इसी पर कायम रहेंगे इससे नहीं हटेंगे लेकिन हुआ क्या कास में है मैं उसकी चर्चा करना शाह हूंगा उपसभापती महोदे एक आतंकवादी बुरहान बान हिजबल मुयाहिदी का कमांडर जो कि पाकिस्तान में युनाइटेड जिहाद काउंसिल का सबसे एक इंपार्टेंट पार्ट है महत्पोन हिस्सा है यह जो है कमांडर उसे हिजबल मुजाहिदी और युनाइटेड जिहाद काउंसिल बिभिन आतंकवादी संगतन चाहे वो लस्करे तोइबा हो जैसे मुहबद हो का यह एक युनाइटेड ग्रूप है इसे यू जे सी कहते हैं युनाइटेड जिहाद काउंसिल उसका ऐसे बते हैं जो कि पाकिस्तान की हिडायत पर पाकिस्तान के इंस्ट्रक्संस पर वो बराबर भारत में आतंकवादी घटनाओं को अन्याम लेता है और यातंकी संगटन हिजबल मुजाहिदिन का बुक्याल है पाकिस्तान की राजधानी इसलामाबाद और राबल पिल्डी में इस्तित इसका सरगना स्यद सलाहुद्दीन है और इसका बेस कैम पाक आकुपाइट कास्मीर के मुदफराबाद भी इस्तित है मैं पूरे सदन को ये जानकारी देना आवश्यक मैं मानता हूँ बुरहान बानी हिजबल मुजाहिदिन का आतंकवादी था और दक्षण कास्मीर में हिजबल मुजाहिदिन का कमांडर था जैसा मैंने पहले मात इनके उपर पंद्रह वकड में दर्ज थे पंद्रह हत्या के हत्या के प्रयास के अस्थानी लोगों को चोट पहुचाने में इस तरक्षाबलों के हतियार गोलाबारी चुन चिलने में और मैंने ऐसे पंद्रह फायार इनके उपर पहले से दर्ज थे और जितनी टेकलाजी सेवी जो वहां की नई पीड़ी है यंगस्टर्स की है उनको रडिकलाइज करने में भी वह अपनी हत्त पुड़ भूनिका का अंदर बाद कर रहा था सोशल मीडिया जिसे फेस्वूप, ट्वीटर, वार्ट से पर नियमी तूप से स्टेटमेंट, वीडियो, मेसेज़ेज और यहां तक की पिक्चर्स अफलोड करके इवाओं को वहां के नौजवानों को हथियार उठाने के लिए वह बराबर इंस्पायर करता था, प्रेयरि किया और आपरेशन करने में जहां पर वह मारा गया था, उसके अत्रिक्त भी दो और थे, आतंकवादी जो मारे गए, उसमें एक सर्ताज अहमत से और एक परवेज अहमत धार, एक टोटल यह तीन आतंकवादी मारे गए, और उसी के प्रेलांग सरुप, मैं जया बांता हू उसे वापती मोदे, जो कुछ भी हो रहा है, वो पूरी तरह से पाकिस्पांसर, पाकिस्पांसर, कहने को तो नाम पाकिस्तान है, लेकिन हरकतें उसकी हर नापात हैं, हर हरकतें नापात, आज एक हमारे देश में कोई आतंकवादी मारा जा रहा है, और हमारे आंतरिक मामलो में पाकिस्तान हस्तक छेप करेगा और इतना ही नहीं है पुरे पाकिस्तान में ब्लैफ बे बनाया जाएगा नाम है पाकिस्तान यह हालत है उपसे वापती महोदे और मैं कहना चाहूंगा कि वहां की सिटी को सहच सामाने बनाने के लिए जो भी अधिक्तम प्रयास होगा वह अधिक्तम प्रयास हम लोगों की तरफ से होगा मैं बराबर वहां की मुख्यमंत्री के संपर्क में हूँ सुबह साम कोशिश हमारी यह होती है अक्वा दो पर कम सम एक बार दो बार दिन में हमारी उंसे बात हो यह और सिक्का जाए यह और साथ ही हमारे जो भी गौर्वर्मन्ट आफिशिल्ट हैं उनसे भी परावरों के हालात की जान कारी लेता रहता हूँ और जो कुछ थे अधिक्टम संभ हो है वह करने की कोशिश्शे करता हूं — यह बात कास्वीर के बुक्ष मंत्री मैंने पर्सों ही टेलिफॉन मिलाकर उन से यह का मैंने का कि महभुवा जी मैं स्वयम आना चाहता हूं कास्वीर और कास्वीर मैं आउँगा तो गवर्नर हाउस नहीं रुकना चाहता हूँ बलकि लहरू गेस्ट हाउस है कोई वहाँ पर मैं रुकना चाहूँगा और मैं कास्वीर के लोगों से मैं सीधा बाच्चित करना चाहता हूँ संबाद करना चाहता हूँ महववाजी ने मुझे सुझाओ दिया यह बहुत ही अच्छा होगा लेकिन थोड़ा इस्टिटी सामाने हो जाने दीजिए उसके बाद मैं स्वयम दिल लियाऊंगी और वहाँ पर आपके साथ बैटकर कुछ अधिकारियों के साथ बैटकर बाच्छित करेंगे और इसका कैसे यहदायला प्रारम किया जाए कैसे लोगों के साथ बाच्छित प्रारम की जाए इस संब्ध में हम चर्शा करेंगे स्वयम यह बात उन्होंने यह कहीं है और उप्चमापती मोहदे मुझे और कुछ अधिक तो नहीं कहना है लेकिन इतना मैं जरूर कहना शाहूंगा यहां कि बराबर वहां के लोजवानों को कुछ ऐसी ताक्ते हैं जो बराबर बरगलाने की कोशिस कर रहे हैं और आज भी वह बरगलाने की कोशिस कर रहे हैं और जो बात यह हमें कह रहा हूं वह पुरी गंभिरता के साथ कह रहा हूं और पुरी संसीदगी के साथ यह बात में कह रहा हूं उपसे भापती मोड़े हैं जो लोग आजादी की बातों को लेकर बराबर, कास्वीर के नवजवादों को उकसातें तथा कथित जनवत संग्रह की बात करते हैं जो जनवत संग्रह की बात मैं समझता हूं कि अब पूरी तरह से outdated हो चुकी है, irrelevant हो चुकी है, उसका कोई महत तो नहीं है, ऐसे सब सारे सवाल खड़ा करके लोगों को बराबर बरगलाने की उनकी तरफ से कोशिश की जा रही है, लेकिन हम लोग भी यह पूरी कोशिश करेंगे, तास्वीर का रहने वाला लौजवान हमारा है, हमारे परिवार्ब करें, यशनी उसको किसी ने बरगलाने की यथ्वा बहाने की कोशिश की है, twist हम सही राक्ते पर लाने की हम, पुरी अपनी तरफ से कोशिश करेंगे, और उसे क्या हकीकत, इससे हम उसको बराबर औगत कराने की कोशिश कर रहे हैं, और, जहां तक पाकिस्त का स्वाल है मैं इतना हमें जरूर कहना शाह हूँगा कि पाकिस्तान की जिस भी प्रकार की हरकते हैं वो पूरी तरह से गहर जिम्मेदारना है और वह पाकिस्तान बात करेगा इसलाम का रक्षक बनेगा वह पाकिस्तान की जिस भारत का भी भाजन मजभ क्यारहार पर हुआ है और पाकिस्तान बना, वहां के हर इलाके में और तंगीमों के भी पराबर एकदम रसाकसी चलती रहती है, खुन खराबा होता रहता है, उसको नहीं रोख पा रहा है, और मजभ के नाम पर बने पाकिस्तान को जो पाकिस्तान एक नहीं रख पाया, जो पाकिस्तान तूट कर दो चाही होगा, सिख होगा, कोई होगा, हम भारत वासी करें, और मैं यकीन दिलाना चाहता हूँ, इस बंच के माध्यम के अपनी सरकार की तरफ से, जितनी भी माइनौरिटी हैं हमारे हिंदोस्तान के उनको यकीन दिलाना चाहता हूँ, आप भरोशा कीजिए, बर्गल आने वाल पोटेंसियल है, और सारी दुनिया भी हमें मानने लगी है, कि भारत अब ऐसे हालात में पहुंच रहा है, कि कुछी वर्सों में भारत एक विस्व की ताकत बन सकता है, यक धरोशा और विस्वा सारी दुनिया के अंदर पैदा हो रहा है, और जब कभी किसी आतंकवादी को जिए कोई जया दोसी सिद्ध कर देता है, हमारी देश में ऐसे भी लोग हैं, जो उसकी बहुत को जुडिशियल कीलिंग कहते हैं, लेकिन फिर भी हम उनको कोई बहुत सजा नहीं देना शाहते हैं, हम यह कोशिश करेंगे, कि जो एक माइंड सेट है, हमारे डेश में बना ह जाएं, उसके बाद जस्त मनाएं, चाहे हुआ कास्वी भी, शेकूर्टी फोर्सेस के जवानों के मारे जाने पर जो जस्त मनाते हैं, यह जो एक विकृत मान सिक्ता है, इस विकृत मान सिक्ता से भी लोगों को बाहर निकालने के लिए, मैं समझता हूं कि हम लोगों को प् स्वास में लेकर करना चाहेंगे, सबको साथ लेकर चलना चाहेंगे, देश हमारा ही नहीं है, आप सबका है, जो बैठे हैं सबका है, जो देश में रहते हैं सबका देश, हम सबको साथ लेकर हम देश को भाटने की अक्वा किसी को अलग रखकर आगे बढ़ने की हम कोशिश नहीं करेंगे क्योंकि मैं बार बार इस बात को दोहरा चुका हूं कि हम राजनीत के लिए हम लोग करते हैं केवल सरकार बनाने के लिए राजनीत नहीं करते हैं हम राजनीत करते हैं तो देश बनाने के लिए उपसपापटी महोते हम लोग के लिए